स्वागत है आपका Defense Officers Academy के YouTube channel पे और आज है day 22 और आज हम लोग again time and work का एक important concept देखेंगे देखेंगे लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था सारी calculations हम लोग करेंगे unit time work के साथ ओके और reciprocal of total time gives you unit time work और yc versa अभी जो सारी calculations है ना या भी calculations में एक calculation ratio भी आता है यही चीज में आपको इस session में दिखाने वाला हूं ठीक है तो directly question लगाता हूं ratio वाला अब हमें पता है कि सारी calculations देखी ratio भी calculation है और वो भी हम किस के साथ करेंगे unit time work के साथ यहाँ पर question में क्या दिया है मैं थोड़ा सा shortcut तरीक से solve करने की कोशिश करूँगा a कितने दिन में काम करता है 12 days में तो a का जो one day work होगा it's going to be 1 by 12 okay आप exam में ऐसे मत लिखिएगा वो मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए आप totally आप पूरा लिखेगा a can do a piece of work in 12 days then a is one day work is equal to 1 by 12 इसी तरीकी से b के बारे में दिया है कि b किसी काम को 15 days में करता है और b का जो one day work है that will be 1 by 15 and with the help of c कहा गया आपको इसका मतलब अगर a, b और c तीनों मिलकर काम करेंगे so they will finish the work in 5 days so a plus b plus c का कितना हो जाएगा one day work it is going to be 1 by 5 अब आपको दिया क्या है देखिए अब basically आपसे कहा गया if they are paid 2880 इसका मतलब आपने 2880 को divide करना है दिखे ratio को concept आ गया तीन parts में क्योंकि ABC को आपने देना है अब वैसे दो exam में हमसे कहता था कि you have to divide 2880 among ABC in the ratio but this time ratio is not given to you लेकिन हम ratio कैसे ले लेंगे unit time work से ठीक है आपको निकाला है how should the money be divided among them ABC तो हमें basically A का one day work तो पता है कितना है 1 by 12 B का one day work पता है कितना है 1 by 15 लेकिन C का नहीं पता तो पहले हम C का निकाल लेते हैं तो C का one day work कितना हो जाएगा है याँपर C का one day work को जाएगा total one day work से अगर आप total one day work से A plus B का minus कर दे minus 1 by 12 plus 1 by 15 तो मेरी ख्याल से यहाँपर जो LCM आएगा LCM is going to be 60 तो तो फाइव 12 times 12 minus 12 5 times minus 15 4 times तो यह आजाएगा 3 by 60 या 1 by 20 तो यह आगया 1 by 20 तो आप अब जो ratio लोगे A is to B is to C और वो आजाएगा 1 by 12 is to 1 by 15 is to 1 by 20 तो यही important चीज थी आपको बताना तो यही important चीज थी आपको बताना तो और fractions में avoid करने की कुशिश करते हैं तो इसको थोड़ा सा simplify कर लिजी का into 60 into 60 into 60 into 60 से सभी को multiply कर लो so ultimately what you will get 5 is to 4 is to 3 ठीक है इसका मतलब आपने जो 2 880 rupees divide करने हैं among ABC किस ratio में करने है 5 is to 4 is to C इसका मतलब अब आप directly कह सकते हो कि why taking common multiple a को कितने मिलेगा 5x b को कितना मिलेगा 4x c को कितना मिलेगा 3x total कितना हो गया 12x ठीक है total हो गया 12x तो आप करोगे 12x is equal to total कितना है 2 8 8 0 x की value कितने जाएगी it's going to be 12 2s 24 okay 12 2s 24 कितना बचा 48 12 4s of 48 x की value कितने आगे 240 जैसी x की value 240 आगे तो a का share कितना होगा a का share होगा 5 x 240 it's going to be 1200 rupees b का share कितना होगा 4 x x 4 x 240 it's going to be 400 4 4 16 960 rupees और c का share कितना होगा 3 x it means 3 x 240 3 0 is a 0 4 3 is a 12 7 20 rupees तो इस तरीके से 288 0 rupees को a b c में बाटा जाएगा सबसे important क्या था सबसे important था कि जो हमने ratio लिया वो भी किसका लिया unit time work का okay so I hope कि आप को concept समझमाया हुआ इसी तरीके के और concept हम लोग लाएंगे time and work के कुछ और concept से जो आपको करवाने बहुत important है आज की class को यह पर wind up करता हूँ I hope कि यह जो session से छोटे छोटे आपके लिए beneficial रहेंगे that's all today bye bye see you soon comment में जुरूर बताना कि और कौन से session हम आपके सामने लाएं मिलते हैं बहुत जल्द जय हिंद। करे में लाएं लाएं मिलते हैं थाखेन लाएंम है कि करेंगे लाएं लाएंम है दो कोईव्ण के सामने sleeping available करेंगे लाएंगे लाएंगे यह जो नहाएं कि अवाएंगे हैं